नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, Ram Mandir के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में निमंत्रण दिए जाने को लेकर तमाम तरह की राजनीति होती हुई दिख रही है। इतनी राजनीति आपने देखी नहीं होगी जितनी राजनीति आज हो रही है। किसी ने सोचा नहीं होगा कि इतनी राजनीति निमंत्रण भेजने को लेकर होगी कि किसे आना है किसे नहीं आना है। सबसे पहला विवाद Ram Mandir ट्रस्ट से जुड़े चंपत राय बंसल ने पैदा किया और वो विवाद ये था कि लाल कृष्ण आडवाणी को निमंत्रण भेजा जाएगा, लेकिन उन्हें कह दिया गया है कि नहीं आना है। अब भला इस तरह से कभी किसी को नियंत्रण निमंत्रण दिया जाता है क्या कि आपको इनवाइट किया जाता है लेकिन आपको आना नहीं है? उसके बाद से आपके हमारे सभी घरों में, सबके घरों में कुछ कार्यकर्ता विश्व हिंदू परिषद के, कुछ आरएसएस के, कहीं से दो किलो चार किलो चावल खरीद ले रहे हैं और दो चार किलो चावल खरीद के उसमें चार पांच दाना चावल का किसी पुड़िया में डाल करके कह रहे हैं कि अक्षत है और उसके साथ एक निमंत्रण पत्र लेकर घूम रहे हैं, सबके घर निमंत्रण दे रहे हैं। और पूछ दिया यदि किसी ने कि क्या उसे आना है या नहीं आना है, तो कहते हैं आने की जरूरत नहीं है। तो आने की जरूरत नहीं है, फिर आप निमंत्रण देने क्यों आए? ये कौन सा ड्रामा चल रहा है? तो आज की तारीख में चुनावी साल में जब चुनाव केवल नब्बे दिन दूर रह गए हैं, उससे भी कम समय है चुनाव में, तो उस परिस्थिति में Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर एक तरफ तो संत समाज, शंकराचार्य और हिंदू मान्यताओं को मानने वाले लोग भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ है, सरकार के खिलाफ है कि जिस मंदिर का शिखर नहीं बनता, जिस मंदिर का शिखर जब तक निर्मित नहीं हुआ हो तब तक मंदिर के अंदर प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो सकती। अब इस तरह की बातें जब सामने आ रही है, उस बीच में बिना शिखर बने किसी भी प्रकार से चुनावी साल है तो चुनाव के पहले प्राण प्रतिष्ठा कराओ, इसके लिए बाईस जनवरी का दिन नियत किया गया है और दिन रात गोदी मीडिया अपना नैरेटिव चला रहा है। लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि यह निमंत्रण देने वाली प्रवृत्ति और निमंत्रण की राजनीति अब आज की तारीख में आप देखें तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति तक पहुंच गई है। राष्ट्रपति महोदया को भी निमंत्रण दिया गया है, उपराष्ट्रपति महोदय को भी निमंत्रण दिया गया है, लेकिन सवाल यह उठता है कि निमंत्रण के बावजूद क्या वो जाएंगे? क्या दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र की राजधानी में तीन सर्वोच्च पदों पर बैठे हुए लोग एक साथ दिल्ली से बाहर यानी राजधानी से बाहर रहेंगे? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री? स्वाभाविक है कि नहीं रहेंगे। लेकिन तर्क क्या दिया जा रहा है कि राष्ट्रपति के साथ एक बहुत बड़ा प्रोटोकॉल जुड़ा होता है और उस प्रोटोकॉल के पालन की प्रक्रिया में दिक्कत आ सकती है। वाह, अजीब सा तर्क है। राष्ट्रपति मोतिहारी जा सकती हैं बिहार में यूनिवर्सिटी के कार्यक्रम में, वहां प्रोटोकॉल की दिक्कत नहीं आएगी। राष्ट्रपति देश के दूसरे हिस्सों में जा सकती हैं, वहां प्रोटोकॉल की दिक्कत नहीं आएगी।
लेकिन राष्ट्रपति अयोध्या जाएंगे तो प्रोटोकॉल की दिक्कत आ जाएगी। और सवाल ये उठता है कि इस देश में आदिवासी समाज से आने वाली पहली महिला जब राष्ट्रपति बनी है तो क्या आदिवासी समाज से आने वाली महिला के हाथों उद्घाटन नहीं कराया जा सकता था? क्या Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में draupadi murmu जी शामिल नहीं हो सकती थी? वो उस अनुष्ठान को नहीं करा सकती थी? क्या 142 करोड़ लोगों के देश में सिर्फ नरेंद्र मोदी ही एकमात्र काबिल व्यक्ति हैं जो Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा करा सकते हैं? इस सवाल का जवाब भारतीय जनता पार्टी के लिए देना मुश्किल होता जा रहा है। और इन सवालों के बीच भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर सांसद चुने गए और अब भारतीय जनता पार्टी से बाहर जा चुके दलित नेता उदित राज ने एक बड़ा सवाल उठाया है। उन्होंने साफ-साफ कहा है कि राष्ट्रपति महोदय को निमंत्रण देने का जो प्रस्ताव है, इस प्रकार की जो चीजें की गई है वो निश्चित तौर पर अपमानजनक है। और यदि उन्हें निमंत्रण मिला है तो राष्ट्रपति महोदय को वहां जाकर उनके हाथों से ही प्राण प्रतिष्ठा करानी चाहिए। भारत में इसका उदाहरण मौजूद है। सोमनाथ मंदिर का जब पुनर्निर्माण जवाहरलाल नेहरू की सरकार ने कराया, उस दौर में उस वक्त के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने सोमनाथ मंदिर का के उद्घाटन की पूरी प्रक्रिया को संपन्न कराया था। वो राष्ट्रपति के द्वारा संपन्न किया गया था। आज की तारीख में राष्ट्रपति की जगह प्रधानमंत्री कर रहे हैं, तो फिर जब प्रधानमंत्री कर रहे हैं तो निमंत्रण भेजने का ड्रामा क्यों हो रहा है? सीताराम येचुरी को निमंत्रण भेजा गया। सभी जानते हैं कि कम्युनिस्ट विचारधारा, वामपंथी विचारधारा किसी भी प्रकार के ईश्वरवाद में यकीन नहीं रखती है, किसी भी सुपरनेचुरल पावर में यकीन नहीं रखती है। तो बजाय उनकी विचारधारा का सम्मान करने के, उन्हें निमंत्रण भेजकर अपने ट्रैप में लेने की जो कोशिश हुई, वो साफ अब दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं ये वामपंथी दलों के लिए पुनर्जीवन का संकेत भी बनती जा रही है। केरल में वो पार्टी जिंदा है, पश्चिम बंगाल में रिवाइवल की प्रक्रिया में है, त्रिपुरा में रिवाइवल की कोशिशें उसकी लगभग कामयाब होने के करीब पहुंच गई थी विधानसभा चुनाव में। और देश के दूसरे हिस्सों में भी वामपंथी धारा, उदार वामपंथ की धारा अब एक बार फिर से जो सिंगूर और नंदीग्राम के बाद दबी हुई दिख रही थी, वो उफान पर आ रही। मायावती को निमंत्रण भेजा गया, लेकिन मायावती ने, बहुजन समाज पार्टी के नेता ने बहुत ही डिप्लोमेटिक जवाब दिया, साफ-साफ बीजेपी के नैरेटिव को ध्वस्त करने वाला जवाब दिया। एक लाइन में उन्होंने कहा, हम निमंत्रण को स्वीकार तो करते हैं, लेकिन उस कार्यक्रम में उस दिन उपस्थित होने के में असमर्थ हैं। अखिलेश यादव को अब तक निमंत्रण नहीं दिया गया। कहा जा रहा है कि कुरियर के द्वारा उन्हें निमंत्रण भेजा गया। तो अखिलेश यादव कह रहे हैं कि कुरियर, कुरियर की रसीद ही दिखा दी जाए कि निमंत्रण कैसे भेजा गया। और कुरियर के द्वारा निमंत्रण यदि भेजा गया, वो रसीद दिखा दे, जब निमंत्रण पत्र प्राप्त हो जाए उसके बाद कुरियर के द्वारा वो जवाब भी भेज देंगे।
जिस प्रकार की सियासत मौजूदा दौर में इस देश में हो रही है कि Ram Mandir में जो आया वो राम भक्त, जो नहीं आया वो राम भक्त नहीं है, और जिसे नहीं आने देना है उसे भी निमंत्रण पत्र इस अंदाज में दिया जाए कि वो बेरुखी का अनुभव करते हुए नहीं आए। और दूसरी चीज, जिस प्रकार से शंकराचार्यों ने, चारों पीठ के शंकराचार्यों ने, चाहे उत्तराखंड वाले हों, चाहे पुरी के शंकराचार्य हों, चाहे द्वारका के शंकराचार्य हों, चाहे श्रृंगेरी के शंकराचार्य हों, सबको कहीं ना कहीं किसी ने प्रत्यक्ष तौर पर तो किसी ने अप्रत्यक्ष तौर पर उस पूरी प्रक्रिया को हिंदू मान्यताओं के अनुरूप नहीं माना है, जिस प्रक्रिया के तहत 22 जनवरी को आधे अधूरे बने मंदिर का और उसमें रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है। लेकिन सवाल यही उठता है कि दलित समाज से आने वाले पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद उत्तर प्रदेश से ही आते हैं, क्या उनके हाथों प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो सकती थी? मौजूदा राष्ट्रपति जो आदिवासी समाज से आते हैं, आती हैं, क्या उनके हाथों प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो सकती थी? फिर भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस कौन सी सामाजिक समरसता की बातें करते हैं? क्या उस सामाजिक समरसता के दायरे में सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति ही आते हैं? एक व्यक्ति ही हिंदुस्तान हो गया है। एक व्यक्ति को भारत समझने की भूल एक दौर में कांग्रेस पार्टी ने की थी और बहुत बड़ी कीमत चुकाई थी। कांग्रेस पार्टी के उस वक्त के अध्यक्ष देवकांत बरुआ ने कहा था, इंदिरा इज इंडिया और इंडिया इज इंदिरा, यानी इन इंदिरा गांधी ही भारत है और भारत ही इंदिरा गांधी है। आज के दौर में जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, आज के दौर में जो बीजेपी के अध्यक्ष हैं, मोटे तौर पर कहें तो बीजेपी के देवकांत बरुआ है, जेपी नड्डा, वो तो देवताओं का देवता ही बता चुके हैं। और जो पोस्टर आपने देखा होगा, रामलला की उंगली पकड़कर नरेंद्र मोदी चल रहे हैं। कई सारे व्यंग्यकार, कई सारे हास्य कलाकार अपनी अपनी तरफ से इस प्रक्रिया का विरोध कर रहे हैं और अपने अंदाज में बहुत सधे तरीके से इस तरह की उपहास जैसी प्रक्रिया का वो अपने अंदाज में भी विरोध करते हुए दिख रहे हैं। एक व्यंग्यकार को मैं सुन रहा था यूट्यूब पर, उन्होंने साफ-साफ कहा कि जिन्होंने मनुष्यों की प्राण प्रतिष्ठा की, यदि जो लोग मानते हैं कि भगवान राम, राम भगवान है, तो उन्होंने प्राण प्रतिष्ठा की मनुष्यों की, तो मनुष्य के द्वारा भगवान की प्राण प्रतिष्ठा कराई जा रही है। अब ये तमाम चीजें जब एक तरफ चल रही है, इसी बीच में जाति जनगणना का मुद्दा, आरक्षण का मुद्दा, मंडल आइडेंटिटी का मुद्दा, आदिवासी चेतना का मुद्दा, दलित चेतना का मुद्दा, ये सारी चेतनाएं जब एक साथ आकर खड़ी हो जाती है तो साफ दिखता है कि Ram Mandir के ट्रस्ट में कितने ओबीसी हैं, कितने दलित हैं, कितने आदिवासी हैं। Ram Mandir के ट्रस्ट में कितने लोग समाज के उस वंचित तबके से हैं जिस वंचित तबकों को न्याय देने के लिए अलग अलग समय पर, चाहे संविधान निर्माण के समय भीमराव अंबेडकर ने या बाद के दौर में पिछड़े वर्गों के लिए वीपी सिंह और अर्जुन सिंह ने रास्ता खोला, उस समाज के कितने लोग हैं? और सवाल ये उठता है कि जब मंदिर सबका है तो देश की राष्ट्रपति पुरानी परंपराओं पर चलते हुए राष्ट्रपति क्यों नहीं मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम को संपन्न करवा सकते? दरअसल ये निमंत्रण की, आमंत्रण की जो राजनीति मंदिर के सहारे चल रही है कि एक को किसी को राम भक्त, किसी को रामद्रोही और किसी को कुछ साबित करो, जिसको नहीं बुलाना है उससे पहले इस बात का एक्सेप्टेंस करवा लिया जाए बैक चैनल से कि निमंत्रण तो आपको भेजा जाएगा, लेकिन उसे आपको आने में असमर्थता जता देनी है। दरअसल भारतीय जनता पार्टी उस दिन से बुरी तरह से इस मामले में फंसी हुई है जिस दिन से कांग्रेस पार्टी शंकराचार्यों के साथ हिंदुत्व की लाइन पर खड़ी हो गई। हिंदू मान्यताओं की अनुष्ठान करने के विधि विधान और उसके तरीकों पर शंकराचार्यों के साथ कांग्रेस पार्टी खड़ी हो गई। भारतीय जनता पार्टी के सामने अनुष्ठान का तरीका क्या नरेंद्र मोदी बताएंगे, क्या उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बताएंगे? कहा तो यह भी जा रहा है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अपनी पीड़ा को सार्वजनिक तौर पर जाहिर नहीं कर, कर सकते, लेकिन कहीं ना कहीं उनके बारे में भी खबरें आ रही है कि इस पूरी प्रक्रिया से वो भी कई जगह कई मुद्दों पर नाखुश हैं। भारतीय जनता पार्टी के अंदर इसको लेकर मतभेद है। अब सवाल उठता है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर जब इस मुद्दे पर मतभेद है तो आगे क्या होगा? जो भी आगे होगा उसके बारे में पल पल की अपडेट हम आपको उपलब्ध कराते रहेंगे, लेकिन फिलहाल का संदेश तो यही है कि इस आमंत्रण और निमंत्रण की प्रक्रिया में आइडेंटिटी पॉलिटिक्स को जो हिंदुत्व के नैरेटिव पर, हिंदुत्व की लाइन पर बीजेपी गढ़ना चाहती थी, दरअसल वो आइडेंटिटी पॉलिटिक्स कहीं दलित चेतना के नाम पर, कहीं ट्राइबल चेतना के नाम पर, कहीं ओबीसी चेतना के नाम पर, कहीं ईबीसी चेतना के नाम पर और कहीं समाज की अलग-अलग वर्गीय और सामुदायिक चेतना के नाम पर इस तरह से सामने आ रही है, इसका जवाब देना भारतीय जनता पार्टी के लिए और संघ परिवार के लिए बेहद मुश्किल होता जा रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।